शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कुछ भी हो जाए, हार नहीं मान सकते हम तनुजय, यह अच्छा लग रहा है न? हाँ बाभी हलो? हाँ, बस बस हम कॉंट्राक्ट साइन करने ही आ रहे है पहुँच रहे, बाई कीरती बेटा, आप कहीं जा रहे हो? मा, हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं, चेक अप कराने डॉक्टर के पास? बेटा, आपकी तब्रत तो ठीक है न? हाँ मा, हम बिल्कुल ठीक है बस रूटीन चेक अप है अच्छा ठीक है, तो हम भी चलते हैं आपके साथ ऐसी हालत में न, आपका अकेले जाना ठीक नहीं हाँ, भावी बिल्कुल ठीक कह रहे है चल्ड मा, नहीं, नहीं, पास नहीं है डॉक्टर बिल्कुल हम जाकर आ जाएंगे, आप न आप यह स्वेटर बनाईए, बेबी के लिए ठीक, संभालके जाएगा हम फटाक से जाकर आते नजर ने लगा, भावी आपका परिवार तो फिर से जुड़ गया तो पता नहीं हमारे परिवार को किसकी नजर लग गई अरे यह अभै और शद्धा आप तो अरे भावी आप से क्या बताएं पहले अभै तो शद्धा की तारीफ करते थकता ही नहीं था और अब तो जैसे उसकी शकल ही वह परदाश्ट नहीं कर पाता है यह सब तो होना ही था आंटी जी मतलब कार्यक्रम घर के बाहर जो चल रहा है यह तो भी देखी नहीं सुबहे से श्रदाम तयारे तुम भे आजाओ दफतर की छुटी है ना तो तुम बाहर कहां जा रही हो वह ममी जी रसोई का सामान कम पढ़ गया ना तो वही लेने जा रही थी कोई ज़रूरत निया तुम एक काम कर तुम ना पने पापाजी के लिए हल्वा बना दो उनका मीठा काने का मन कर रहा है ना चलो जाओ ज़र्दा को इतना वहां क्यों लग रहा है आने में? हमें जल्दी से यहां से निपलना होगा, अगर किसीने हमें इनका प्रोमें देख लिया? कोह ज्यादा सवाल जवाबोंगे ज़र्दा बेटा, हल्वा तो बनी रहा है एक काम करो पापाजी के लिए ना चाय पकोड़े भी बना दो क्योंकि पापाजी के कोई भरोसा नहीं है उनकी मिजाज कभी भी बदल सकती है चीक है? चलो आप ते साइन नहीं किया किरती जी? मन तो नहीं बदल गया आपका या प्रेग्नेंट हो गई आप क्योंकि फिर तो भूल जाहिए लागों रुपाय का नुकसान मैं नहीं उठा सकता नहीं, वैसा कुछ नहीं है बस चलिए, आप कहती ही तो माल लेते हैं लेजे, चलिए साइन कीजे सुनो, हम यह अत्रंगी कपड़े पहन कर यह आ गए क्यों, हमें बॉटन लग रहा है जल्दी से आओ, हमें पसीना आ रहा है कई हमर अमें कब ना निकल जाए आप फिकर मत कीजे मैं बस निकली रही हूं यहां से खुझाल से मिलने का मौका हम गवा नहीं सकते हैं जल्दी आओ जितने मुश्किले आनी थी, आगी कि अब हमारे साथ और हमारे बच्चे के साथ सब अच्छा ही होगा ते किरती इस घर में अब सब कुछ अच्छा हो रहा है उस कुनाल की बातों में आकर वरुम जी के साथ अपना रिष्टा है तुबारा से कमजोर मत पहनेंगे कैमरे में जब अमने आपको देखा तो आपकी फोटो सीधा हमारे मन से होते हुए गंटागार चुराए के बड़े से बैनेट पर जाकर के चिपक गई जिसमें ब्यूटी क्रीम का अड़ है और और आपका चेहरा तरसे पैसे कितने मिलेंगे? तकरीबन एक लाग इरती जी, क्या सोचा आप? इस कॉंट्रैक्ट को साइन करके सफलता की उड़ान उड़नी है की नहीं? साइन नहीं करना है तो भी बता दीजे बुआ जी? क्या? बुआ कहां? कहां है बुआ जी आपकी? वो ना फोन आया था बुआ जी का हमेना जल्दी घर निकलना होगा, बहुत अर्जेंट है मैं आपके सामने बैठा हूँ यहां गंटी बजी नहीं और बिना फोन उठाए बात होगी क्या चल के आ रहा है जब तहां फोन उठाओ फोन आया था मतलब यहां आने से पहले आया था तो हमीड नहीं आया पर आया फोन और हमीड बहुत बहुत अर्जेंट हम हमें घर जाना होगा हम आपसे बादे मिलते हैं आरे लेकिन तो मातारानी यह तूफाद मेलाथ हमसे आखटक्राना चाहे श्रत्तव दिवी फोन उठा इस फोनी नहीं उठा रहे वाहाँ पर कुनौल को बोले मरो और तुमारी शेवनी बेन हमारे सामने है उत्या हमें देखले है कीरती क्या कर रही है कीरती यही पर है हमारी घर की सारी लग्किया इस मगरमच के जाल में फसी हुई है हमें बढ़ालो अरे पाप्रे आप सब को छोड़ी और बस निकल हिए वहां से, बस निकल हिए जल्दी, हाँ ऐसे इंदम से कहां चलीगे एकुम्द है, वो हमारा फोन रेके, हमें बहुत ज़रूरी काम है, हम बात में मिलते हैं अरे बट बात तो सुरू लो या, रे कि बात में मिलते हैं आज तो घर पे बड़ा तमाशा करेंगी बुआ जी, कुनाल के साथ जो देख लिया है हमें, मौका थोड़ी छोड़ेंगी मौका ना हाथ से निकल जाए, कुनाल का महांड़ा फोन ने का अगर इस ने उस अगर मच को सब कुछ पता दिया तो इस कुनाल ने ना तो आर्थी को छोड़ा, ना मेरी बहन को कीर्थी को समझाना जरूरी है कि ऐसे लोगों से दूर रहे हुआ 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 हैुआ हुआ हẁ एपर इस ने पर जारूरी आर्शा क्या जर्शा कर रही हो तुम्हाई अरे तुम्हें खाना नहीं बनाना तो तुम बोल देना था ना? अरे हमने पकोड़े बनाने बोले थे तुमने मिर्ची डाल दी है? ममी जी बस मन्सी बात नहीं है ममी बस घर के काम से जादा देयान इसका बाहर के काम हो में और तुम उसकी मदद करने आ गए? तुम ना ये सब खाना ठीक से बनाओ भाई और हाँ इसके बात इसके बात स्टोरूम में आ जाना बहुत काम बाकी है जल्दी हाँ चलाओ पाणी अखेले में अच्छा बनने की ज़रूरत नहीं है मेरे सामने मैं तो बस आपको पानी पर अब बोलना चाहती हूं या फिर कुनाल तिल बहराता ना तुम्हारा कुनाल का नाम चुनती तो क्यों हो मेरे साथ तो ये साथ दिन का नाटा करके क्यों चोड़ बजाना चाहती हूं मुझे गार एक यादा रही है उसकी मिलना है उससे चाओ चीलो अपनी जिन्दगी नहीं रोकूं का तुम्हाँ आस मुझे अकेला छोड़ दे तुम्हाँ अबेर छोड़िये मुझे मुझे दर्द हो रहा है और उस दर्द का क्या चो तुमने मुझे दिया है किसुमत्किला कीरोसे किसमत के लगी रोसे आज कुछ तो बहुत हो गी तुम आकरी राते में तुम्हारी इस घर में तुम्हारी साथ दिन की तपस्य कातम हो रही है ज़िए ज़िए हाँ मैं भी यही चाहती हूँ कि यह साथ दिन की तपस्या चल्दी खतम हो थाकि आपके और मेरे बीच की इस घरत फैमे से आजाती मिले स्वीटू, स्वीटू, देखो मैं तुम्हारी लिए नए कपड़े लेकिया है स्वीटू कीर्थी तो बाहर गई है बाहर? अकेले या किसी को साथ लेके गई है वो तो अकेली गई है अकेले? कहां गई थी तुम? वो वरुन जी वो हमना अरे वरुन बेटा कीर्थी को डराई है मत वो डॉक्टर के पास गई थी रूटीन चेकप करवाने के लिए अमी मैं डरा नहीं रहा हूं बस उसे ऐसे अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था या तो मुझे बोल देती या आपको ले जाती साथ में अरे हमने उनसे कहा था कि हम साथ चलते हैं लेकिन उन्होंने कहा कि डॉक्टर पास में है तो वो अकेली चली जाएंगी भी वो तो कहेगी पर आप तो समझदार हो ऐसी हालत में कीरती को अकेले बाहर नहीं जाने देना चाहिए यह उसके लिए और हमारे बच्चे के लिए ठीक नहीं होगा किरती डॉक्टर ने क्या बोला कोई परिशानी तो नहीं है न सब ठीक है परुन जी हम बिलकुल ठीक है और आप हमारे साथ है तो अबे कुछ हो सकता है क्या वो सब तो ठीक है लेकिन आज के बाद तुम अकेले भाग कभी नहीं जाओगी या तो मुझे बोलना या फिर मम्मी को साथ लगी जाना ठीक है पक्का पर आप ना बहुत जादा ही परिशान हो रहे हैं इतना तो हम अपने आपको समहाली सकते हैं ना पर तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था उसे वहां पर होना चाहिए था तुम्हारे साथ नरुन बेका अब इतना परिशान मत हुए अच्छा आगे से हम सब ध्यान रखेंगे ठीक है ऐसे चलता रहा तो यह तो हमें सास भी अकेले नहीं लेने देंगे अब फ्रेश हो जाईए हम आपके लिए चाय बना कर लाते हैं सीमा घर के अंदर घरवाले घर के बाहर भी घरवाले करकी भी चैन नहीं है और तीतु तीतु ने अगर भुवाजी को बता दिया तो वह अलंग हमार दिमाग खाजाएंगी तुम क्या करें को समझ नहीं हा रहा हूँ हाई अब तो मुझे भी तुमसे आजादी मिल जाएगी शर्था कैसे बीब गहना ये साथ दिन टिक टॉक टिक टॉक देखो ना बस कुछी गंटे तो बाकी रह गए बहुत दड़प हो रही है मुझे की कब ये काली राद बीते और तुम इस घर से बाहर फिर सब तुमारी शकल भून चाहेंगे चली तु जाओंगे पर अब सिर्फ आरती ही नहीं कीर्थी से भी इस बारे में बात करनी होगी अब तो ना एक पल भी हम आपको अपनी आखों से दूर नहीं होने देंगे हम घर पे भी कौन सा केले रह पाते हैं ये कीर्थी? क्या सोच रही हैं आप? अब इने मन की भी हर बात चाननी है मा हमें ना गरम-गरम दूद पीने का मन कर रहा है दूद? अरे वह ये तो आपके लिए बहुत अच्छा है आप ना सेब खाईए हम अभी दूद लेकर आते हैं आप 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 मा अमने बता दिया ना कि हमें क्या पीना है आप पीर से क्या पूशना है आप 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 कही ने हमारी मोडली के कॉंट्राक के बारे में पता तो नी चल गया हमें पता है आप आप दोनों यह क्यों आई हैं आप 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 तुमसे भी सवाशेर निकली हम सवाशेर तो आपको क्या कहेंगे बुआ जी यह यह जो खुलिया बना के आप भूम नहीं है न हाँ देखो हम वहाँ कोई गलत काम करने नहीं गए थे बता रहे अच्छा गर की बहु बेटियों पे जासूसी करती यह कोई अच्छा काम है हाँ जासूसी हाँ ओह हाँ अरे हम तो वहाँ क्या सोच कर गए थे और क्या निकला अरे हम तो उसको अब बुआ जी कुछ भी तो नहीं कहने आया है कीरती हम तो बस यह कहने आये थे कि तूने फिर से घरवालों से जूट बोलना शुरू कर दिया है न तूने सबको यह कहा कि तू डॉक्टर के पास जा रही है और तू वहाँ उस लफंगे से मिलने चली गई दीदू हमें अपना भला बुरा पता है तेरे अपने इस भले बुरे के चलते घरवालों का बुरा ना हो जाय ऐसी गलती दुबारा मत करना क्या गलती कर दी हमारी कीर्थी ने अब दाई जी देखिये ना कीर्थी बाहर अकेली ही चली गई वही तो आज बारुन भी हम पे बिगड़ गए अब तो हम आखे बंद भी कर ले न तो अभी कीर्थी को अकेला छोड़ना ना मुम्किन है यहां आईए बैठिये दूद पी लीजे लीजे गरम गरम लीजे कीर्थी तू अभी आराम कर हम बाद में बात करेंगे पीजे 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 अभाजी अब ऐसी हालत में कीर्थी को जादा टार्ट भी नहीं सकते और वोस कुनाल के जाल में फसती ही जा रही है जब आप उस मायावी राक्षस की पोल गोलेंगे पाटा गोलेंगे तब देखना इस कीर्थी और आर्टी के चुटे सपने भी उसी के साथ पूट जाएंगे अभाज रफोन आईगे जी हमें लेको अभाज में पाइंगे लगता है आपको चिडाने में बहुत मज़ा आता है रीचा जी हमें बुलाईया खुद ही नहीं आईए कुनाल जी आपने सुना होगा सबर कफल मीचा होता है सुब बाते बना रही है यह हमें बना रही है चलिए बताइये अब दर्शन कब करवाएंगी अजे हम तो दर्शन देने आये थे ना आप ही किसी और के आखों में खोई हुए थे उफ यह जलन की खुश्बू यहां तक आ रही है रीटा जी पर कमवक्त काम में ऐसा व्यस्त था कि मिलना ही नहीं नहीं हो पाया आप अब यह बताएए कुनाल जी कि आपके सारे काम इतने खुबसूरत होते बिलकुल आप जैसे उफ रीटा जी अब तो आपकी सुंदर्ता को सामने से निहारना है अजी निहार ही ता लेकिन हमें दुनिया के सामने नो पड़ी शर्माती है अरे तो अकेले में मिल लेंगे सिर्फ आप और मैं ठीक है तो दस बचे मेले ताथ को दस बचे हाँ इतनी ही पेचे है, मत हो युकराब जी कल सुमा तस बचे वही कह देता अरे वादा रहा रीटा जी अब तो आपको सामने से ही नहीं आ रहेंगे जदा अमें बहुआठ ड़ लग रहा है अगर कल सरासी कटबड हो गई तो कुनाल के लिए हमने जुचाल पिछा है तो सारा टाटाइफिश हो जाएगा नहीं बुआजी कल कुछ भी करके सब कुछ सही होना चाहिए हमारा हर कदम सही रह पर है बस कल की तयारी अच्छे से करनी है और इस कुनाल की असलियत आर्ती के सामने लाकरी रखनी होगी कल मेरी इस परिक्षा का आखरी तन है आज के लिए तयार है ना? जदा वैसे तो हम तयार है लिकिन अमारा दिल दोर सोचते तब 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 मुआजी आप बिल्कुल भी चंता मत कीजे आप आके चलिए मैं आर्ती कुली कराती हूँ आज आपके हाथों हमारी किसमों की लकीरे खिची जाएंगी क्या मत तमीजी आई किसमत से टकराती उल्जी लकीरों को सुल्ज हाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू उमंग झाल झाल झाल